आज हम थोड़ी सी ध्यान के बारे में चर्चा करेंगे। ध्यान एक ऐसी चीज़ है कि जो मानव जीवन का एक महत्व का पासा है, उनका जीवन उजागर करने के लिए। ध्यान एक यात्रा कहा जावे, ध्यान एक मार्ग है, ध्यान एक जीवन का महत्व का लक्ष्य है, ध्यान एक अभियान भी कहा जावे, ध्यान एक अभ्यास है, ध्यान एक पवित्र यात्रा है कि जिस चीज़ के प्रति हर कोई मानव का मन निकल सकता है। ध्यान में अपना होने का अनुभव महसूस करना है, स्वयं को स्वयं में समर्पित करना है। कोई भाव नहीं, कोई विचार नहीं, जहाँ हो वहाँ ही रुक जाओ। ध्यान के द्वारा मानव अपने अंदर की अल्प आनंद को परमात्मा के विराट स्वरूप के साथ जुड़ जाता है। ध्यान को सामान्य चीज नहीं समझना चाहिए। एकाग्रता का अर्थ होता है कि मन की भिन्न भिन्न विचारधारा को एक विचार की गति में उपलब्धता लाना होता है, जिससे मन को सभी प्रकार की अशांतियों से मुक्त कर फक्त परमात्मा के अनुभव के लिए ही केंद्रित किया जाता है। यानी कि ध्यान वो एकाग्रता है जिससे मानव परमात्मा को अनुभव करने के लिए एक महक का पासा है, महत्व का पासा है। योग के आठ आयाम है, इसमें से पैकी एक आयाम ध्यान है। ये योग का आयाम कितना महत्व का है ये आपको ऊपर की बातों से मालूम हो जाता है। योग का सभी आठे आयाम का मैंने अलग-अलग पोस्ट में उनका अलग-अलग महत्व समझाया है। ये ध्यान के आयाम के पासा से ही हर कोई मानव आध्यात्मिक क्षेत्र में सफलता का शिखर हासिल करते हैं और करते जाएंगे और करते आए हैं। ये ध्यान का पासा ही संशोधनकारी है। ध्यान का पासा ये जगत के बंधनों के विनाशकारी है। ध्यान ये संसार में शर्म से, कर्म से, बंधनों से मुक्त होने की एक औषधि के समान है।
ध्यान ये निर्विकल्प, निर्विचार और संसार के सभी परपंचों रहित अलग स्थिति लाने वाला ध्यान का पासा अति महत्व का है। ध्यान से योग क्रिया की आंतरिक पद्धति है। मानव जैसा जिसके प्रति ध्यान करता है, वैसा ही मानव बनता चला जाता है। जब मानव अपने अंदर ब्रह्म शक्ति का अपने आप में अंतर में ध्यान लगाता है तो धीरे धीरे वो मानव समस्त ब्रह्मांड व्यापी परमात्मा की चेतना का एक अभिन्न अंग बन जाता है। ध्यान कोई भी चीज़ पे जितना गाढ़ा होगा, इतना ही उनका परिणाम सार्थक बनता है। इस सृष्टि का सर्जन भी ध्यान की गति से ही हुआ है। इस सृष्टि में जो भी सर्जनात्मक संशोधन हुआ, वो ध्यान की गति से ही हुआ है। जब अपने मन की अलग अलग विचारधारा पर ध्यान में लेकर वो मन को ध्यान के द्वारा एकाग्रता पकड़ती है। एकाग्रता का मतलब होता है, कोई भी एक ही चीज़ पे विचार प्रवृत्त हो जावे, उनको एकाग्रता कहा जाता है। ये एकाग्रता ही संशोधनकारी होती है। ये एकाग्रता के मार्फत से ही सृष्टि में सभी चीज़ों का निर्माण सर्जन हुआ है। एकाग्रता ये कोई भी चीज़ पे लाएगा तो एकाग्रता ये चीज़ का कोई न कोई रास्ता खोल देती है। इतनी ताकत एकाग्रता में भरी हुई है। फिर वो खुला हुआ रास्ता के प्रति मानव अपनी तर्क बुद्धि लगा के वही रास्ता का अलग अलग प्रयोगों करके उसी में सफलता मिलती है। ऐसी ये ध्यान की एकाग्रता विचारधारा में शक्ति भरी हुई है। ध्यान की महत्वता जितनी कहे इतनी कम है। इतनी ध्यान की एकाग्रता में शक्ति भरी हुई है। ऐसे देखा जावे तो ध्यान अनेक प्रकार का होता है। इसमें ध्यान में मुख्य दो धाराएँ बहती है। एक स्थूल जगत का ध्यान कहा जावे और दूसरा सूक्ष्म जगत का ध्यान कहा जावे। स्थूल जगत का ध्यान और सूक्ष्म जगत का ध्यान दोनों में तफावत है।
स्थूल स्थूल जगत का ध्यान विचारों पर, खुली आँखों पर लाया जाता है और सूक्ष्म जगत का ध्यान बंद आँखों से निर्विचार पर लाया जाता है, कोई भी एक केंद्रित बिंदु खड़ा करके लाया जाता है। स्थूल जगत का ध्यान समाज जीवन की व्यवस्था के भाग रूप में लगाया जाता है और सूक्ष्म जगत का ध्यान आत्मा के कल्याण के रूप में लगाया जाता है या तो संशोधन पर लगाया जाता है। स्थूल जगत का ध्यान हितकारी भी होता है और अहितकारी भी होता है। स्थूल जगत का ध्यान पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। किस तरीके से होता है? मानो एक चोर कायम चोरी करता है तो उनका ध्यान वो चोरी के विषय में ही घूमता रहेगा, इसलिए उनका ध्यान कायम चोरी के विषय में ही लगा रहेगा। इसको ही अहितकारी कहता है, इसको ही नेगेटिव ध्यान कहता है। ऐसा ये संशोधन में जो भी नेगेटिव पासा है वो सभी नेगेटिव पासा का रिजल्ट अहितकारी ही होता है। इसलिए ऐसे नेगेटिव पासाधारी ध्यान को अहितकारी कहा जाता है। और हितकारी ध्यान इसको कहते हैं कि मानो कि आप कोई बिजनेस कर रहे हैं और आपको बिजनेस बढ़ाना है तो आपकी हर दिन की सोच यही रहेगी कि मैं कौन से तरीके से बिजनेस बढ़ाऊं। इसमें आप बिजनेस बढ़ाने के बारे में सभी प्रकार की सोच लगाओगे, कहाँ से मटेरियल लाना है, किसको बेचना है, कैसे पेमेंट की व्यवस्था करना है, कैसे उत्पादन बढ़ाने की व्यवस्था करना है, कैसे उत्पादन की कॉस्ट नीचे लाई जा सकती है। ये सभी प्रकार की बिजनेस बढ़ाने के लिए जो सोच लगाना है, हितकारी ध्यान कहा जाता है। अपने एक ही चित्र में सारा ध्यान लगा दिया तो वो एक ध्यान की ही प्रक्रिया हुई। ऐसे ही सृष्टि में मानव जीवन के सारा उद्देश्य के लिए जो ध्यान करता है वो हितकारी ध्यान कहा जावे। और जो मानव जो बातों को समाज स्वीकारती नहीं, कानून भी स्वीकारता नहीं, ऐसी बातों पर जो मानव सोच लगाता है, ध्यान लगाता है, वो सब अहितकारी ध्यान कहा जाता है, सब नेगेटिव ध्यान कहा जाता है। स्थूल जगत के Dhayan Ke Bare Me ये सभी बातें हुई। अब हम सूक्ष्म जगत के Dhayan Ke Bare Me बात करेंगे।
जैसी मानव की चोट होती है वैसे ही वो मानव संस्कार बीजारोपण होता है उनके मन के अंदर, और वो संस्कार के अधीन मानव ऐसा ही बनता है। फिर वो मानवता वाला मानव भी बन सकता है और शैतान भी बन सकता है। ये सब स्थूल जगत के ध्यान की चोट से संस्कार सिंचन होता है। ये ध्यान के लिए बहुत अलग-अलग बातें होती रहती है। ध्यान के बारे में भ्रम भी है हमारे मानवों के अंदर। ध्यान के बिना कभी एकाग्रता होगी ही नहीं। जब और भी नहीं हो सकती, क्योंकि पहले आपको आज्ञा चक्र की ऊर्जा पे देखना, देखते रहना है। वही ऊर्जा को <coughs> वही ऊर्जा को देखते रहना है, इसी को ही ध्यान कहा जाता है। जब अपना ध्यान और प्रकाश देखने में ही लगेगा, तब अपनी विचारधारा धीरे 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 वही प्रकाश में ही सिर्फ विचार वित होती जाएगी। वो प्रकाश देखने की कोशिश करोगे तभी अपनी विचारधारा वो प्रकाश के प्रति लग जाती है। अपना आंतरिक मन वो प्रकाश देखने में ही लग जाता है, इसलिए दूसरा विचार बंद हो जाता है। दूसरा विचार बंद होने से ही अपनी विचारधारा एक ही विचार में लगेगी, इसी को ही एकाग्रता कहते हैं। यही कारण से ध्यान के बिना कभी एकाग्रता नहीं आती। इसलिए ध्यान को कोई भी एक केंद्र बिंदु जो आज्ञा चक्र पे लगाते हैं, क्योंकि प्रकाश वहाँ ही दिखता है शरीर में, वही प्रकाश को झांक झांक के देखने रहना है, वही देखते रहोगे तो ही विचारधारा एक विचार पकड़ती है। लेकिन ये ध्यान से एकाग्रता पकड़ने के लिए बहुत समय लग जाता है, वर्षों चला जाता है, तब आपका ध्यान गाढ़ होता है। जब गाढ़ ध्यान होता है तब ही एकाग्रता पकड़ाती है, इसके पहले किसी को भी एकाग्रता पकड़ाती नहीं है कभी। गाढ़ ध्यान तरफ आप तब जाओगे कि आप प्रकाश देखते ही रहोगे, देखते ही रहोगे, देखते ही रहोगे। वर्षों चले जाने के बाद गाढ़ ध्यान तरफ आप जा सकोगे। ये ध्यान के बारे में सभी मानव अपने अपने मत मतांतर के मुजब बातें करते हैं, लेकिन मैं तो ये ध्यान की प्रक्रिया से गुजर चुका हूँ। ये बात अनुभव के शब्दों में कर सकता हूँ। ये ध्यान कायम आज्ञा चक्र पे ही लगाया जाता है।
शुरू में चार से पाँच मास तक ध्यान श्वास क्रिया में लगाया जाता है। और दूसरी ये भी बात आपको बता दूं कि वहाँ आज्ञा चक्र पे कोई गुरु भी कभी दिखता नहीं है, कोई देवी देवता भी कभी दिखता नहीं है, वहाँ सिर्फ प्रकाश ही प्रकाश ही दिखता है। समाधि में जाने के बाद ही वहाँ जो संकल्प छोड़ोगे वही वहाँ दिखेंगे कि समाधि से पहले किसी भी मानव को कुछ भी दिखता नहीं है कभी। और जो दिखने की बातें करते हैं वो मानव जीवन में हर दिन जो आप फोटो मूर्तियाँ देखते हो वही चित्र वहाँ भावात्मक विचार में परिवर्तन होता है। तब चित्त पर वो जो पहले देखा है वही चित्रात्मक रूप में भावात्मक रूप में दिखने का भाव पैदा होता है। वो भी जो हर दिन आप देखते हैं वही वहाँ दिखने लगेगा, आभास होगा। इसको देव दर्शन लोग मान लेते हैं। ये देव दर्शन कभी नहीं कहा जावे। ये तो एक भावात्मक भ्रम के रूप में एक देव दर्शन करना इतना आसान नहीं है और समाधि में जाना भी इतना आसान नहीं है। समाधि में एक बाद आप जो संकल्प छोड़ोगे उनका दर्शन आप कर सकते हैं। समाधि के बाद आपके जागृत मन का ड्राइवर संकल्प बन जाता है। आपका आंतरिक मन का ड्राइवर संकल्प ही है। बहुत सारे साधकों ये ध्यान के बारे में भटक गए हैं और बातें समाधि की करते हैं। वो सभी बातों में हमको पढ़ना नहीं है। ऐसी सोच उनको लगानी चाहिए। ऐसी बातों से ही साधकों में बड़ी गैर समझ पैदा हो जाती है। साधकों को साधक जब तक अपनी आंतरिक नज़र आज्ञा चक्र पर स्थिर नहीं कर पाता तब तक वहाँ कभी भी प्रकाश नहीं दिखता। और जब तक प्रकाश नहीं दिखता आज्ञा चक्र पे तब तक कभी किसी का ध्यान लगता ही नहीं है। ये मैं गारंटी से कहता हूँ। इसलिए ध्यान लगाने से पहले अपनी आंतरिक नज़र आज्ञा चक्र पे स्थिर कर ले करनी पड़ती है। पहले सीखना चाहिए कि आंतरिक नज़र स्थिर करने का पाँच से सौ मास का एक तंत्र है। वही तंत्र योग क्रिया के लिए दीक्षा कहा जाता है। इनके बिना कभी किसी की आंतरिक नज़र स्थिर नहीं हो सकती। आप स्थिर करने जाओगे तो भी नीचे गिर जाएगी, क्योंकि वो तंत्र के माध्यम से ही आंखों के और आज्ञा चक्र की नसें स्थिति स्थापक बनती है। जब सभी नसें स्थिति स्थापक नहीं बनती है तब तक आपकी आंतरिक नज़र वहाँ स्थिर होने की शक्यता ही नहीं है, कभी हुई ही नहीं है और किसी की होगी भी नहीं है।
ये मस्तक की और आंखों की चारों तरफ की नसों जो होती है वो स्थिर होती है। वो स्थिर नसों को स्थिति स्थापक जब करोगे तभी आज्ञा चक्र पे आपकी आंतरिक नज़र स्थिर होती है। जब आंतरिक नज़र स्थिर होगी तभी वहाँ प्रकाश दिखेगा और वो प्रकाश जो दिखता है वही प्रकाश को आंतरिक मन से, आंतरिक नज़र से इसमें लगा दो, देखने में, देखने में, देखने में प्रकाश देखते ही जाओ, तब आंतरिक मन भी उसमें लग जाता है। तब आंतरिक विचारधारा धीरे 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 नष्ट होकर, मन की चंचलता दूर होकर, मन का कूदका दूर होकर स्थिर होने लगता है। तब वहाँ एकाग्रता पैदा होगी। इसके बिना एकाग्रता भी पैदा होने वाली नहीं है।